कच्चे आलू के लच्छों में इसको मिला के लगा लो, क्या गजब की चमक आएगी, चेहरा इतना ज्यादा फेयर, काले दाग धब्बे गायब।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप लोग अपना खूब सारा ध्यान रख रहे होंगे। लेके आ गई हूँ फिर से आपकी बहुत ही रिक्वेस्टेड remedy, जिसके ऊपर मैं बहुत ज्यादा फेथ करती हूँ, क्योंकि ये स्किन के कालेपन को एक झटके में रिमूव करती है। अगर स्किन के ऊपर किसी भी प्रकार का डिसकलरेशन है, स्किन के ऊपर पिगमेंट अगर बहुत ज्यादा बनती है, पिंपल बनते हैं, एक्ने के निशान है, स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा ऑयल बनता है, जिसकी वजह से स्किन के ऊपर कालापन आता है, उन सारी प्रॉब्लम से आपको छुटकारा दिलाएगी, स्किन के ऊपर लाएगी गजब का ग्लो। आपका जो कलर टोन है अगर दो टोन तक फेयर ना हो जाए तो बोलिएगा, इतना ज्यादा मुझे अपने इस remedy के ऊपर फेथ है। अब आप बोलेंगे दी आपने remedy तो बना ली, अब हम कैसे देखें? तो भैया remedy बनाने का मैंने शूट भी किया है, ये तो मैं अब आपको दिखाने आई हूं कि भैया ये फाइनल रिजल्ट होगा आपकी remedy का। देखिए दिखने में ये किस तरह की है। अब आप सोच रहे होंगे इसमें ऐसा क्या है, इसमें है भरपूर मात्रा में विटामिन सी, जो आपकी स्किन के काले दाग धब्बों से छुटकारा दिलाएगा। जिन लोगों को ब्लीच नहीं सूट करती है, बहुत लोग होते हैं जो मार्केट वाली ब्लीच नहीं अफोर्ड कर सकते हैं और काफी लोगों को अपनी स्किन के ऊपर नहीं भी सूट करती है, अफोर्ड करने की बात अलग हो जाती है, तो उनके लिए एक बेस्ट ऑप्शन में से आता है जो आप, जो कि आपके हर घर में पाया जाता है। कभी भी आप इसको लगाइए, मतलब चलते फिरते भी आप इसको लगा सकते हैं। किचन में अगर लेडीज खाना बना रही है, उस वक्त जब आप उसको काट रही हैं, उसी वक्त उठा के उसमें पिंच करिए और अपने फेस के ऊपर लगाना शुरू करो, देखो आपको क्या रिजल्ट मिलता है। मतलब इतनी ज्यादा सुपर remedy है। बाकी हमने इसमें जो और चीजें इंग्रेडिएंट ऐड कर दिए हैं, तो इसका जो पावर है, इस remedy का जो पावर है वो और ज्यादा बढ़ गया है। ठीक है जी, तो हमें क्या करना है, हमें इस remedy को पूरा देखना है। जिस तरीके से बता रही हूँ उसी तरीके से अगर कर जाएंगे तो रिजल्ट भी आपको सेम मेरे जैसा ही मिलेगा। थोड़ा भी आप इधर उधर करेंगे, गड़बड़ करेंगे, तो जो उसका रिजल्ट है वो भी थोड़ा सा चेंज ही मिलने वाला है, ये ध्यान दीजिएगा। इसीलिए remedy को पूरा देखिएगा, किस तरीके से बना रही हूँ सारा का सारा ध्यान से देखना है। ठीक है जी, चैनल पे पहली बार आए हैं, इस वीडियो के थ्रू पहली बार आए हैं, तो मैं हूं रेखा सिंह, इस चैनल का नाम है rekha singh life और यहाँ मैं अपनी फैमिली के साथ, जो मेरी ये rekha singh life फैमिली है, इसके साथ में मैं बहुत सारे डीआईवाई ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, जिसको करके हम बहुत ज्यादा खुश हैं। तो अगर आप भी हमारी इस फैमिली का हिस्सा होना चाहते हैं, वो उस रेड वाले बटन को दबा दो, वो जो रेड वाला सब्सक्राइब का बटन है उसको दबाइए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा नहीं लगना है। साथ में बेल आइकॉन दबा दीजिएगा आगे के फ्यूचर वीडियोस देखने के लिए, क्योंकि मैं रेगुलर अपलोड करती हूँ अपने वीडियोस को। अगर आपने नोटिफिकेशन नहीं दबाया होगा ऑल वाला, तो आपके पास मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं पहुंचेगी, फिर आप ढूंढते रह जाएंगे, यार कौन थी वो, एक रेखा सिंह नाम तो था, बड़े अच्छे रेमेडीज बताती थी, किचन के सामान से होते थे, पैसा कुछ लगता नहीं था, रिजल्ट बढ़िया आता था, तब आप भूल जाएंगे। ठीक है जी, तो बेल आइकॉन दबा लीजिएगा, एक लाइक they दीजिएगा प्लीज। इतने अच्छे अच्छे वीडियोस बना के लेके आते हैं, इतना मेहनत करते हैं, एक लाइक अगर आपकी तरफ से आ जाएगा तो क्या बिगड़ेगा आपका। ठीक है जी, लाइक जरूर आना चाहिए, बूस्टअप मिलता है, पता है आपको कुछ नहीं मिलता है हमें, मैं आपको सीधा बताऊं, हमें कुछ नहीं मिलता है वीडियोस बनाने का, लेकिन जब आपका एक लाइक मिलता है, आपका एक प्यार मिलता है, आपका कमेंट मिलता है, वही बहुत ज्यादा बूस्टअप करता है और अच्छी अच्छी रेमेडीज लेके आने के लिए। ठीक है जी, इतना कर देंगे, एक लाइक आ जाएगा। चलो
तो आज की इस मैजिकल remedy को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेना है आलू। आलू हमें ऐसा लेना है जो पीले रंग का हो, पर्पल नहीं होना चाहिए, हरा नहीं होना चाहिए, पका हुआ हो अच्छे से ताकि उसके पूरे गुण हमें मिले। आलू में पाया जाता है vitamin C, vitamin B six, potassium और ऐसे ऐसे प्रॉपर्टीज जो हमारे कलर को इनहेंस करती हैं। अगर आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा रेडनेस रहती है, ये आपकी उस रेडनेस को रिड्यूस करता है। आपकी स्किन के ऊपर अगर बहुत ज्यादा कालापन आता है, स्किन बहुत ज्यादा जल जाती है, तो आलू आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करता है सन बर्निंग से। आपको क्या करना है, आलू को अच्छे से धुल लेना है और उसके बाद आपको इसको कद्दूकस करना है। इसके छिलके हटा लेने हैं क्योंकि हमें इसके लच्छे यूज में लाने हैं। ठीक है जी, लच्छे क्या करेंगे हमारी स्किन के ऊपर, हमारी स्किन को वो बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट करेंगे क्योंकि हम इसको लगाएंगे, स्क्रब करेंगे बढ़िया से, तो इसके जो लच्छे हैं वो हमारी स्किन के ऊपर बनने वाली उन झाइयों के ऊपर बहुत स्मूथली काम करेंगे। झाइयां जो होती हैं दोस्तों बहुत आसानी से जाती नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि एक ही बार में आपकी स्किन के ऊपर कोई मैजिक हो जाएगा। ये एक ऐसी remedy है जिसको आप रोज भी अपने चेहरे पर लगा सकते हैं क्योंकि आलू हम रोज खाते हैं। तो आलू जब हम काटते हैं उस वक्त भी अगर हम अपनी स्किन के ऊपर तरीके से लगाएं जिस तरीके से बताया जाए, तो आप अपनी झाइयों से बहुत हद तक छुटकारा पा जाएंगे। आपको इस तरह से कद्दूकस कर लेना है और ये जो लच्छे हैं यही यूज में हमें लेने हैं, बिल्कुल भी आपको इनको फेंकना नहीं है। अगर एक्स्ट्रा है तो आप इसको अपनी पूरी बॉडी पे लगाने के लिए भी बना लीजिए क्योंकि हमारे पूरे शरीर के कालेपन के ऊपर ही काम करता है। अब हम डालते हैं इसमें और कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट जो हमारे स्किन के ऊपर और बढ़िया काम करें। तो उसी में सेकंड हम डाल रहे हैं ओट मील। ओट मील क्या होता है दोस्तों? ओट मील मतलब ओट्स जो हम खाते हैं वही आपको यहाँ पर पाउडर की फॉर्म में लेना है। आपको करना क्या है, ओट्स जो हम दूध में डाल के पका के खाते हैं, आप थोड़े से दो से तीन चम्मच ले लीजिए और उसको ग्राइंड कर लीजिए। ओट्स आपकी स्किन के कोलाजन को बूस्ट करता है, आपकी स्किन के अंदर बनने वाले कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है, रिड्यूस करता है आपकी स्किन के ऊपर इन्फ्लामेशन को। ठीक है जी, तो ये हो गया हमारा ओट्स। और साथ में अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच बेसन। बेसन भी हमारे स्किन के कालेपन को हटाता है, हमारे स्किन के काले दाग धब्बों को हटाने के साथ में हमारी स्किन के ऊपर टैनिंग को रिमूव करता है बहुत आसानी से। अब हम डाल रहे हैं इसमें नींबू। अगर आपको नींबू सूट करता है तो आप आधा चम्मच तक डाल सकते हैं, नहीं तो आप दो से तीन बूंदें इसकी जरूर ऐड करिए क्योंकि इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अब यहाँ पर क्योंकि मैंने बेसन डाला है तो बहुत लोग बोलेंगे कि दी बेसन हमारी स्किन को ड्राई करेगा, तो उनके लिए यहाँ पे मैंने एड ऑन किया है ग्लिसरीन। ग्लिसरीन हमारी स्किन को बहुत बढ़िया से मुलायम करता है। हमारी स्किन के अंदर जो इलास्टिसिटी हमें चाहिए, हमारी स्किन के अंदर जो खिंचाव चाहिए, उसके लिए ग्लिसरीन एक बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है।
ठीक है? इसमें हमने कुछ पानी वानी नहीं ऐड करना है, हमें इसको रोज वाटर के साथ बनाना है और रोज वाटर भी आपको ज़्यादा नहीं डालना है दोस्तों, ठीक है? आपको ध्यान रखना है, आपको रोज वाटर ज़्यादा नहीं डालना है, एक से दो चम्मच ही ऐड करना है क्योंकि हमने जो आलू के लच्छे लिए हैं वो पूरा का पूरा पानी है उसके अंदर और वही हमें चाहिए क्योंकि पूरा का पूरा जब हम वो विटामिन सी आलू के लच्छे हम हमारी स्किन के ऊपर लगा के स्क्रब करेंगे, रब करेंगे, मसाज करेंगे, कितने बढ़िया से हमारी स्किन को वो पॉलिश कर देगा और ब्राइटन अप करने में इतना ज्यादा हेल्प करेगा। चलिए करते हैं।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं किस प्रकार से इसको लगाना है। देखिए, आप चाहे बाहर से आए हैं अभी, चाहे आपका फेस कितना भी गंदा है, आप इसको अभी तुरंत के तुरंत लगा सकते हैं। मेरे फेस के ऊपर सनस्क्रीन लगा हुआ है और लिपस्टिक लगा हुआ है, तो भी मैं इसको आराम से अपने फेस पर लगा सकती हूँ, क्योंकि ये किस लिए है? ये गंदगी हटाने के लिए, ये आपकी स्किन के ऊपर जमे हुए मैल को हटाने के लिए। तो इसके लिए आपको अपना फेस वॉश वॉश करके बैठने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट इसको लगाओ, इसके बाद में जाके फेस वॉश कर लो। ठीक है जी, सिंपल, बहुत इजी है, बहुत आराम से आप बना सकते हैं। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, इसको लगाना है बढ़िया से और उसके बाद करनी है जी एक बढ़िया वाली मसाज। ठीक है, मसाज क्यों करने के लिए कह रही हूँ, क्योंकि ये एक ऐसी remedy है जो आपकी स्किन के डीप क्लीन करने में बहुत हेल्प करती है। ये आपकी स्किन के ऊपर बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएशन करेगी, क्योंकि इसमें विटामिन सी है, इसमें ओट्स का पाउडर है, इसमें बेसन है, इसमें आलू के लच्छे हैं। तो ये सारी चीजें मिलके हमारी स्किन के ऊपर, अरे गिर गया, स्किन को बहुत बढ़िया से एक्सफोलिएट करेगी। ठीक है, तो हमें क्या करना है, स्किन के ऊपर बढ़िया से एक मसाज देनी है और उसके बाद में फिर मैं आपको बताऊंगी लास्ट में ऐसी एक क्रीम जो आपकी स्किन की ड्राइनेस से आपको छुटकारा दिलाएगी। देखिए, सर्दियां चल रही हैं, सर्दियों में स्किन ड्राई जरूर होगा, तो आपको क्या करना है, किसी भी remedy को करने के बाद में आपको अपने फेस को मॉइस्चराइज जरूर करना है। याद रखिए, मॉइस्चराइजर जरूरी होता है हमारी स्किन के लिए। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि दी हम तो क्रीम लगाते ही नहीं है, मैंने तो अपनी पूरी जिंदगी क्रीम नहीं लगाई है। भैया तो गलती कर रहे हो ना, स्किन भी तो खराब हो रही है, ये भी सोचो, ठीक है ना। तो ये देखिए, इस तरीके से अब आपको बढ़िया से मसाज देनी है और उसके बाद क्या करना है, मसाज देने के बाद में आपको वापस से इसको अपने फेस के ऊपर अप्लाई करना है। अब ये क्या करेगा पैक, ये हमारी स्किन के जो पोर्स हैं उसको श्रिंक करेगा, क्योंकि इसमें इंग्रेडिएंट जो डले हैं वो हमारी स्किन के पोर्स को श्रिंक करने का भी काम करते हैं, रिंकल्स फाइन लाइन से आपको बचाते हैं। ठीक है, तो ये देखिए, बातों बातों में बोलते बोलते में ही हमारी हो गई मसाज। मसाज आप जितना ज्यादा कर सकेंगे उतना अच्छा है। ये आप पूरी बॉडी के ऊपर लगा सकते हैं। यहाँ पे मैं कुछ क्वेश्चन के आंसर दे देती हूँ। उसमें से फर्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सी एज ग्रुप इसको लगा सकती है। सब लोग लगा सकते हैं, छोटे से लेके बड़े तक हर कोई इसको लगा सकता है, हर एज को ही सूट करेगा। अगर आपकी स्किन एक्सट्रीम ऑयली है तो आपको इसको वीक में दो से तीन बार जरूर करना है। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आपको इसमें ऑयल भी मिक्स करना है। ठीक है जी, ऑयल कौन सा डालना है, आप olive oil डाल सकते हैं, vitamin e oil डाल सकते हैं, आप सेसमे ऑयल डाल सकते हैं, कोकोनट ऑयल वर्जिन वाला डाल सकते हैं। ठीक है, आपको इसमें ऑयल डालना है अगर आपकी स्किन ड्राई है। ऑयली स्किन वाले इसको तीन बार करेंगे वीक में, ठीक है, और ड्राई स्किन वाले इसको एक बार भी कर लेंगे तो भी इनफ है उनकी स्किन के लिए। ऑयली स्किन इसलिए क्योंकि उसके ऊपर ऑयल ज्यादा बनता है, पिंपल और कालापन जल्दी आता है। ठीक है जी, ये हो गया एज ग्रुप और कौन सी स्किन टाइप। अब इसको मैं ये बता देती हूँ कि इसको वॉश करना है आपने सिंपल ठंडे पानी के साथ में, आपने गर्म पानी नहीं लेना है, ठीक है। गर्म पानी में लेने से इसलिए मना कर रही हूँ क्योंकि ठंडे पानी से क्या होता है, हमारी स्किन को शॉक लगता है और जो हमारे पोर्स होते हैं वो श्रिंक होते हैं, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसको आपने वॉश कर लेना है और वॉश करने के बाद में क्रीम कौन सी लगानी है, आपने वॉश करने के बाद में क्रीम लगानी है मेरी बनाई हुई ये जो पोटैटो क्रीम है, ठीक है। इसको मैंने किस प्रकार से बनाया है आप चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं, इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, ऊपर आई बटन के ऊपर आपको दिख रहा होगा किस प्रकार से पोटैटो क्रीम आपको बनानी है, ठीक है। अगर आपके पास टाइम नहीं है इस क्रीम को बनाने का और आपको अभी वो क्रीम लगानी है, मतलब कोई भी मॉइस्चराइजर लगाना है, तो आपको क्या करना है, आपने लेना है, चुको लेना है एलोवेरा जेल। इतना सा एलोवेरा जेल ले लीजिए, एक बार के लिए बता रही हूँ, ज्यादा क्वांटिटी में बनाना है तो जाके वीडियो चेकआउट करिए, ऑलरेडी अपलोडेड है एलोवेरा का जो कि मैंने बनाए हुए हैं, ठीक है। इतना सा आपने एलोवेरा लेना है, इसमें आपने ऐड करना है तीन से चार बूंदें या तो olive oil की या विटामिन ई की या सेसमे oil की या कोकोनट oil की। अच्छे से मिक्स करिए, बढ़िया सा एक मॉइस्चराइजर बन जाएगा। उसके बाद ये फेस ये फेस को वॉश करने के बाद में अपने उसको अप्लाई करना है, मसाज देनी है बढ़िया सी। अपनी आंखों के आसपास जरूर कीजिएगा, लिप्स के अराउंड ज्यादा करिएगा क्योंकि यहीं पर फाइन लाइन्स और रिंकल ज्यादा बनते हैं, ठीक है जी। उसको लगाना है और बढ़िया सा करने के बाद में मसाज आपने सो जाना है, ठीक है। कुछ नहीं करना है, सुबह नेक्स्ट डे आप अपनी स्किन के ऊपर रिजल्ट देखेंगे बेस्ट वाला होगा। आशा करती हूँ आपको आज की ये वाली remedy भी बहुत पसंद आई होगी क्योंकि ये मेरी बेस्ट remedy में से आती है और इसका रिजल्ट हमें बहुत बढ़िया मिलता है। तो करने के बाद में आपका एक प्यारा सा कमेंट मुझे इस वीडियो के नीचे जरूर मिलना चाहिए, ठीक है जी। करिए और अपना रिव्यू मेरे साथ में शेयर करिए। मैं जाती हूँ फेस को वॉश करती हूँ और इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। करिए और बताइए। Bye bye, take care.